welcome to new lesson इस lesson के अंदर हम अपना conversion tracking setup करेंगे plus हम dynamic remarketing setup करेंगे so dynamic remarketing क्या होता है तो जैसे आपने देखा होगा कि आप किसी फिर वेबसैट पे जाते हो Amazon अगरा पे जाते हो अप 3 चर प्राड़क्ट देख के आते हो और जैसे आप website से हटते हो आपको वो सारे products दुबारा दुबारा दिखते हैं so that's called dynamic remarketing so इस lesson में हम समझेगे कि कैसे आप dynamic remarketing setup कर सकते हो plus कैसे आप conversion tracking setup कर सकते हो ठीक है और ये दोनों काम करने के लिए हम use करेंगे wordpress plugins ठीक है wordpress plugin तो आप देख सकते हो एक ये जो plugin है इसका नाम है woocommerce google ads dynamic remarketing by wolf plus bar agency और दूसरा है woocommerce google ads conversion tracking by wolf bar and agency ठीक है तो सबसे पहले हम करते हैं dynamic remarketing हम ये नाम करते हैं copy और हम जाते हैं wordpress पे और हम जाते हैं plugin पे और हम जाते हैं add new ठीक है नया plugin हम install करते हैं और यहाँ plugin का जो नाम था उसको हम यहाँ पे search करते हैं ये आ गया ठीक है dynamic remarketing और इसको करते हैं हम install बहुत easy app है बहुत ही आसानी से install कर सकते हो इसका एक बहुत complex तरीका भी है बट हम वो नहीं करेंगे हम सबसे simple तरीका करेंगे प्लस अब इसे हम करेंगे activate ठीक है यह हम कर रहें dynamic remarketing इसके बाद हम करेंगे conversion tracking अब यह app install हो गया अब देख लो आप यहाँ पे इस app को यह रहा woocommerce, google dynamic remarketing अब जाओ आप यहाँ पे settings के अंदर अब देखो आप से यह पूछ रहा है conversion id ठीक है conversion id तो अब आपको simple एक काम करना है आपको अपने google ads account में login करना है और आपको tools and settings में जाना है और आपको जाना है audience manager पे ठीक है, आपको जाना है audience manager पे और आपको करना है setup an audience source आपको करना है google ads tag आपको करना है setup tag आपको यह दूसरा वाल option लेना है collect data on specific action ठीक है यह वाला option करोगे और हमारा e-commerce है तो आप यहाँ पे इसको करोगे retail राइट दूसरा option then आप करोगे retail then आप जाओगे advanced settings यहाँ पे कुछ नहीं करना then आप करोगे save and continue ठीक है अब यहाँ पे कर दो user use google tag manager और यह conversion id आ रही है इसको करना है यहाँ से copy वापस आना है और इसको कर देना है paste simple paste किया और आपने कर दिया save changes that's it ठीक है जी just code उठाया paste किया और save कर दिया that is it कितना ज्यादा आसान ठीक है यह हो गया पहला काम पहला काम क्या था कि हमने क्या किया dynamic remarketing implement simple plugin install किया और उसका हमने यहाँ पे id लिया और डाल दिया ठीक है और यहाँ जाओ और इसको वापस कर दो continue और इसको कर दो यहाँ पे गूगल एड में ठीक है अब क्या करेंगे दूसरा काम अब करेंगे हम conversion tracking ठीक है अब हम करेंगे conversion tracking कितनी purchases होई यह सब track करने के लिए हमेची conversion tracking तो यह मैंने again plugin copy किया और मैं गया plugins के अंदर यह रहा plugins और मैंने किया और यहाँ पे मैंने search किया conversion tracking इसको कर दिया install इसको कर दिया activate right अब देखों यहाँ पे आ गया होगा नीचे conversion tracking जाओ settings पे अब सबसे पहले हमें conversion action बनाना पड़ेगा है ना तो कैसे बनाओगे बापस आओ tools and settings conversions plus website purchase conversion का नाम लिख दू purchase use different value यहाँ पे लेना है every every का मतलब है जितने लोग खरीदेंगे उतनी purchase अगर एक बंदा पांच बार भी खरीदता है तो पांच purchases right conversion window same रखना है कोई change नहीं करना यहाँ से कर दोगे create and continue use google tag manager अब देखवा रहा है conversion id तो यहाँ से conversion id उठाओ यहाँ डाल दो conversion id then आ रहा है conversion label क्या करोगे यहाँ से उठाओगे conversion label और यहाँ पर कर दोगे paste और यहाँ से कर दोगे save changes बहुत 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 ज्यादा असान ठीक है हो गया और इससे करोगे यहाँ से next और इससे करोगे यहाँ से done ठीक है जी अब दोनों हमारा install हो चुक है सबसे पहले हमने install किया google ads dynamic remarketing tag इसकी help से हम अपने website पे dynamic remarketing run कर सकते हैं आपके website पे अगर 5 लोग आएंगे then और उन्होंने अलग-अलग product देखे तो dynamically हम उसको add दिखा सकते तो यह हो गया dynamic remarketing दूसरा हमने conversion tracking setup किया जिसके थूँ हम अपने सारे purchases वगरा track कर सकते हैं ठीक है जी तो यह दोनोर दो app की वज़द से दो plugin की help से हमने बड़े आसान तरीके से कर लिया ठीक है जी so that's it from today's lesson thank you so much for watching this